Good morning my dear friends, मैं रोहित शर्मा स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल AAPKE GURUJI में। आई होप आप सब लोग जो अपनी 1000 प्लस वन वर्ड की सीरीज़ है उसको फॉलो कर रहे होंगे और डेफिनेटली आपको उस चीज़ का बेनिफिट जो भी है जो मिल रहा होगा। शुरुआत करते हैं अपने दिन की एक इस खूबसूरत मोटिवेशनल कोट से। You learn more from failure than from success. कहने का अर्थ ये है कि एक इंसान जितना अपने सक्सेस से नहीं सीख पाता, वो अपने उससे भी ज़्यादा अपने फेलियर से सीखता है। कई बार हम क्या है, सिंगल चांस में हमें कोई भी काम की जो सक्सेस वो मिल जाती है, तो हमें उस चीज़ के एडवांटेज तो पता चल जाते हैं, लेकिन हमें उस चीज़ के डिसएडवांटेज नहीं पता चलते, क्योंकि हमने उस चीज़ को सिंगल वे के अंदर उस चीज़ को जो है गेट कर लिया है, उसको पा लिया है। अब जब इंसान किसी भी चीज़ के लिए कभी फेलियर उसको मिलता है, तो जब उसको फेलियर मिलता है तो उसको ये चीज़ तो समझ में आ जाती है कि मुझे ये काम करने से सक्सेस नहीं मिलती, मुझे जो भी मैं काम कर रहा हूँ, मैं वापस अगर यही काम करूँगा तो मैं वापस जो है इस रास्ते पे सक्सेस नहीं होऊंगा। और कहते भी हैं ना कि मंजिल से ज़्यादा इम्पोर्टेंट उसका रा-, जो रास्ता है मंजिल का वो ज़्यादा होता है, क्योंकि उस रास्ते के दरमियान ही आप जब आपको पत्थर से चोट लगती है तो आप सीखते हो कि दर्द को किस तरीके से महसूस किया जाता है। फिर जब आप और आगे चलते हो तब धीरे-धीरे आपको अलग-अलग भांति-भांति प्रकार के आपके जीवन में लोग मिलते हैं। तो मंजिल तो सिर्फ एक वहाँ पे आप वो डेस्टिनेशन है, वहाँ जाके आप, आपको वो चीज़ मिल जाएगी, लेकिन वो जो रास्ता है, वो जो जर्नी है, वो जर्नी आपको एक अंदर से बहुत ही स-, बहुत ही टफ एक इंसान बना देती है। सो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप अपनी सक्सेस से इतना नहीं, नहीं सीखते जितना आप अपने फेलियर से सीखते हो। तो शुरुआत करते हैं अपने आज के जो सुबह सुबह के जो 10 अपने वन वर्ड हैं उनकी। दोस्तों पहला वन वर्ड है मोज़ेक। मोज़ेक जो है दोस्तों, इसका अर्थ यह होता है design made by putting together coloured pieces of glass of stones. जैसे जो एकदम बारीकी का जो काम होता है ना दोस्तों, जैसे जिसे अपने बोलते हैं जड़ाऊ का काम, उसे बोलते हैं मोज़ेक। जैसे पुराने समय के अंदर राजा महाराजा क्या करते थे, जो उनका बैठने का जो सिंहासन तख्त तो ताज जो हुआ करता था, उसके ऊपर एक जड़ाऊ का काम करवाते थे। मतलब बहुत ही महंगे महंगे हीरे उसके ऊपर ला ला के लगवाते थे, हीरे प्रीशियस स्टोन्स जो होते हैं ना, तो वो ला के लगाते थे। और आपको जान के काफ़ी हैरानी भी होगी कि हमारा जो राजस्थान है वो सबसे ज़्यादा जो फेमस है वो प्रीशियस स्टोन्स के अंदर ही है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि मोज़े-, मोज़ेक का क्या मतलब होता है। जो जड़ाऊ का जो काम होता है, चीज़ों को जो जड़ने का जो काम होता है किसी भी, किसी भी चीज़ पे, वो आपका घर में you know आपका गेट हो सकता है, आपका दरवाज़ा, बड़ा दरवाज़ा हो सकता है, मेन गेट हो सकता है, you know आपकी कोई चेयर हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, है ना। It's called mosaic. Move on the next item.
ओलीग्राफ। ओलीग्राफ मीन्स होता है a print texture to resemble an oil painting. एक ऐसा प्रिंट कोई भी चीज़ का बनाना, एक ऐसा प्रिंट टेक्सचर कोई बनाना जो कि रिजेंबल खाता हो किसी भी ऑयल पेंटिंग से, तो इट्स ओलियोग्राफ, you know, मतलब ऑयल की एक पेंटिंग बनाओ आप ऑयल से और वो किसी भी आपकी दूसरी पेंटिंग से मेल खाता हो, that's oleograph. Got it? Move on the next item, it's tracery. Tracery का मतलब होता है दोस्तों ornamental stone open work typically in the upper part of a Gothic, Gothic window. सजावटी नक्काशी। आपने दोस्तों चर्च के अंदर आपने खूबसूरत खूबसूरत खिड़कियाँ देखी होगी, है ना, एकदम जैसे ऊपर से वो एकदम राउंड, थोड़ा सा राउंड होता है, ट्रायंगल जैसा, I mean, है ना। आप गूगल करना तो आपको, आप गूगल गोटिक विंडो लिखना, आपको सब दिख जाएगा कि वो किस तरीके की जो विंडो होती हैं, है ना। उन विंडो के ऊपर जो काम किया जाता था ना, तो सजावटी नक्काशी, नक्काशी का काम बोला जाता था उसको, उकेरना, I mean to say it's called tracery. Move on the next item, relief, a feeling और reassurance and relaxation, easy to understand. एकदम रिलैक्स की जो फीलिंग होती है उसको हम रिलीफ बोलते हैं, राहत। आगे है डीसेक्रेट। डीसेक्रेट, सेक्रेट का मतलब दोस्तों होता है पवित्र, और डी इसके साथ लगने से ही हो जाता है अपवित्र। तो डीसेक्रेट का मतलब होता है to deprive a thing of its holy character. किसी का जो होली कैरेक्टर है ना उसको ख़त्म करना क्या कहलाता है, डीसेक्रेट कहलाता है। Move on the next item, sacrilege. Sacrilege का मतलब होता है अपवित्रीकरण, violation of misuse of what is regarded as sacred, है ना, सेम सिमिलर मीन है। तो किसी चीज़ की पवित्रता का जब हनन कर दिया जाता है ना, जैसे, हम्म, जैसे आप कुछ भी मान सकते हो ना, मतलब जैसे अपने गंगा जल छिड़क के किसी चीज़ को पवित्र किया जाता है, वैसे किसी चीज़ को कई लोग होते समाज में सामाजिक तत्व जो कि किसी चीज़ को अपवित्र करते हैं, तो दैट्स कॉल्ड सेक्रिलेज। हाँ, देखो थोड़ा सा माइन्यूट डिफरेंस है। डीसेक्रेट का मतलब होता है कोई चीज़ अपवित्र, किसी की आप होली करेक्टर जब आप किसी को ख़त्म कर देते हो ना, दैट्स कॉल्ड डीसेक्रेट। और ये ह्यूमन से रिलेटेड होता है डीसेक्रेट, और आपका जो सेक्रिलेज है ये वस्तुओं से रिलेटेड होता है, है ना। जैसे कोई भी, जैसे आपके मूर्ति हो गई, है ना, कोई भी आप और भी है ना बहुत सामान होता है वर्शिप का, जैसे आपकी माला हो गई और भी बहुत सारी चीज़ें, तो उनको अपवित्र करना it's called sacrilege. Move on the next item, bigot. Bigot का मतलब होता है a man with prejudiced view against religion.
बिगोट का मतलब अगर आपको मैं सिंपल भाषा में बोलूँ तो इसका मतलब होता है कट्टरपंथी। मतलब अपनी बात को धर्म के पॉइंट से रिलेटेड करता है कोई भी व्यक्ति जब, तो वो अपनी बात को, अपनी बात को किसी अपनी बात के ऊपर किसी दूसरे व्यक्ति को हावी नहीं होने देता, है ना। तो that's called bigot. Bigot. Prejudice का मतलब यहाँ ये होता है कि एक ऐसा व्यक्ति जो कि उसने अवधारणा बना रखी है पहले से कि हाँ ये चीज़ ऐसे ही होती है, उसको समझाना या ना समझाना it's totally waste of time. Move move on the next item, it's orthodox. Orthodox का मतलब होता है रूढ़िवादी, फॉलोइंग और conforming to the traditional और जनरली एक्सेप्टेड रूल और belief of a religion, philosophy और प्रैक्टिस। ऑर्थोडॉक्स का मतलब दोस्तों ये है कि कोई एक ऐसा इंसान जो कि स्टार्टिंग से अपने दादा फिर अपने पिताजी को कोई ऐसा काम करते हुए देखता आ रहा है, या फिर जिस परंपरा को उसके दादा, उसके परदादा, उसके पिताजी ने जिस परंपरा को फॉलो किया, तो उसी परंपरा को वो भी फॉलो करना चाहता है, वो उस परंपरा को तोड़ना नहीं चाहता। तो उस परंपरा को ही बोलते हैं, उस, उसके ये जो विचार हैं उन विचारों को बोलते हैं ऑर्थोडॉक्स, यानी रूढ़िवादी विचारधारा जो है ना, पुराने ज़मानों की विचारधारा। ठीक है, move on the next item, fanatic. Fanatic का मतलब होता है हठधर्मी, a person filled with excessive enthusiasm and single minded zeal. एक ऐसा व्यक्ति जो कि भरा हो excessive, filled with excessive enthusiasm, बहुत सारे जोश से, एंड सिंगल माइंडेड जील और उत्साह से, लेकिन उसका जोश और उसका उत्साह सिर्फ सिंगल माइंडेड, मतलब एक ही प्रकार की विचारधारा उसके दिमाग में है, और वो क्या है, specially for an extreme religious और पॉलिटिकल कॉज। उसके दिमाग में किसी एक धर्म के प्रति या फिर कोई एक पॉलिटिकल कॉज, अर्थात कहने का मतलब है कोई भी, जैसे कोई सिंगल पार्टी को वो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से जब सपोर्ट करता है, उसके लिए उस पार्टी के लिए राइट एंड रॉन्ग कुछ भी नहीं है, उसके लिए वो पार्टी एकदम राइट, मतलब कुछ भी हो सकता है एटसेट्रा। मैं किसी पार्टी में नहीं जा रहा हूँ यहाँ पे, मैं अपने अपने वर्ड की बात करें तो अब वो एक धर्म के प्रति भी बात हो सकती है, किसी पर्टिकुलर धर्म के प्रति, और वो किसी पर्टिकुलर पॉलिटिकल उसका पॉइंट ऑफ व्यू भी हो सकता है, तो उस व्यक्ति को बोलते हैं फैनेटिक, है ना। Move on the next item and I think ये लास्ट है, एनवे। एनवे का मतलब दोस्तों होता है प्रतिनिधि, ए मैसेंजर और representative, specially one on a diplomatic mission. ये शायद हमने हमने पहले भी कर लिया। एक ऐसा व्यक्ति जो कि रिप्रेजेंटेटिव है, अपना प्रतिनिधि है, स्पेशली डिप्लोमेटिक मिशन के अंदर, विदेशी जो अपना है ना सचिवालय, वहाँ पे ये जो है इस तरीके के जो अफसर हैं वो रखे जाते हैं, जो कि हमारे जो डिप्लोमेटिक जो रिलेशन है कि एक कंट्री से दूसरे कंट्री का जो रिलेशन है, और उन रिलेशन को सुधारने के लिए जब कोई स्पेशल मिशन पे भेजा जाता है तो उस व्यक्ति को बोलते हैं एनवॉय।
तो इसी के साथ हमारी क्लास जो आज की समाप्त होती है और आप सीरीज़ को यूँ ही प्यार देते रहिएगा और कमेंट ज़रूर करते रहिए, आपको क्या अच्छा लगा, क्या मतलब आप क्या इम्पोर्टेंट, क्या इसमें और इम्प्रूवमेंट चाहते हो, ये आप हमें बताते रहिए, क्योंकि आपके कमेंट से ही इन चीज़ों के अंदर जो है कि सुधार किया जा सकता है। और इसी के साथ मैं अलविदा लेना चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।